दोस्तों, आपके फेवरेट शो Udaariyaan में अब तो ऐसा लग रहा है कि फतेह सिर्फ Jasmine के हाथ की कठपुतली बनकर रह गया है। नमस्कार, आप देख रहे हैं bollywood spy. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Jasmine का असर फतेह पर अब इस तरीके से होने लगा है कि जो Jasmine कहती है वही फतेह करने निकल पड़ता है। फिर वो ये भी नहीं सोचता कि Tejo को कैसा लगेगा या Tejo को पता चला तो क्या होगा। इनफैक्ट वो ये भी नहीं सोचता कि हमारे परिवारों को पता चलेगा तो क्या होगा। और ऐसा ही अब दोस्तों प्रोमो में देखने को मिल रहा है। जैसा कि हम जानते हैं कि Jasmine ने फतेह को ये कहा है कि तुम Tejo को सब कुछ सच सच बता दो, और फतेह ने भी हाँ कर दिया था। और अब प्रोमो में दोस्तों यही दिख रहा है कि फतेह Tejo के पास जाता है और बोलता है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। तब तक फतेह को टेबल से ठोकर लगती है तो Tejo उसे संभालने के लिए करीब जाती है। तो Tejo फतेह से पूछती है कि तुमने लेडीज परफ्यूम लगाया है, लेकिन ऐसा कोई परफ्यूम मेरे पास तो नहीं है। इसके बाद फतेह भड़क जाता है और भड़कते हुए कहता है कि हाँ लेडीज परफ्यूम है और मैं तुम्हें धोखा दे रहा हूँ, मैं तुम मेरा अफेयर चल रहा है और मैं तुम्हारे अलावा किसी और से बात करता हूँ। इस तरीके से फतेह यहाँ पर रिएक्ट करता हुआ नजर आ रहा है। अब दोस्तों देखना होगा कि फतेह सिर्फ अपने अफेयर के बारे में बताएगा या ये भी बताएगा कि उसका अफेयर किससे चल रहा है। और अगर फतेह सब कुछ बता देता है तो दोस्तों Tejo को क्या करना चाहिए ये आप कमेंट सेक्शन में बताइए। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए bollywood spy.